हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टारगेट Govt Post में। दोस्तों, UP B.Ed प्रवेश परीक्षा की कंप्लीट तैयारी के लिए आप सभी लोग जुड़ सकते हैं। नीचे दी गई रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दबा करके और बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि आने वाले सारे वीडियोस और लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। दोस्तों, आज की वीडियो में आपके लिए लेकर के आए हैं उत्तर प्रदेश बीएड प्रवेश परीक्षा का शॉर्ट paper 2018 का। दोस्तों, 2018 का प्रवेश जो paper है, प्रवेश परीक्षा का जो paper है, इसलिए करवाया जा रहा है क्योंकि इस वर्ष भी 2020 का जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही है वो लखनऊ यूनिवर्सिटी करवा रही है। 2018 में भी लखनऊ यूनिवर्सिटी ने ही एग्ज़ाम कंडक्ट कराया था, प्रवेश परीक्षा ली थी, पूरा प्रोसेस किया था। दोस्तों, सरकारी कॉलेज की पूरी कंप्लीट तैयारी के लिए आप सभी लोग जुड़ सकते हैं। रेगुलर आपकी तैयारी करवाई जाती है, रेगुलर आपके लाइव सेशन होते हैं, डेली 11 बजे से आपकी क्लास होती है और रेगुलर आपको दो क्लासेस प्रोवाइड की जाती हैं, फर्स्ट paper और सेकंड paper अल्टरनेट आपकी क्लासेस चलती हैं। उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आएगी, तो पूरी एंड तक वीडियो वॉच करिएगा। इसमें आपके Gk के 50 क्वेश्चन हैं और आपको जरूर कोशिश करना है कि आप इन क्वेश्चंस के आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर दें और लास्ट में मैं आपके प्रश्नों के उत्तर जरूर दूँगा। जो भी आप लोग प्रश्न पूछेंगे एग्जाम के रिगार्डिंग या किसी अन्य क्वेरी को लेकर के आप कोई भी क्वेश्चन करते हैं तो आपको एंड में वीडियो देखने के बाद एंड में जो भी क्वेश्चन आप करेंगे उसका रिप्लाई आपको दिया जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। देखिएगा 2018 का ये पूरा मॉडल paper, शॉर्ट paper है सॉरी, और साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट मैंने काफ़ी करवा रखे हैं। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट यहाँ पर हम लोग देखने वाले हैं, उगते हुए सूरज का देश किसे कहा जाता है? दोस्तों, उगते हुए सूरज का देश किसे कहा जाता है? फटाफट से आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर आंसर देंगे और हम आपके आंसर का जरूर वेट करेंगे। देखिए, हम आपको एक समय देंगे, एक निर्धारित समय जिसमें कि आप अपने क्वेश्चन का आंसर समय पर दे पाएँ। दोस्तों, यहाँ पर फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है जापान, जो कि उगते हुए सूरज का देश कहा जाता है। अगला प्रश्न आपका सेकंड नंबर है। सेकंड पे कह रहा है किस संविधान संशोधन के द्वारा मताधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा? दोस्तों, फटाफट से अपना कमेंट बॉक्स पे आप ओपन करें और आंसर दें फटाफट से। सेकंड नंबर क्वेश्चन का right answer option number C हो जाता है। यहाँ पर इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी, ये जो है इसके द्वारा मताधिकार की जो आयु है 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका तीसरा नंबर है, कह रहा है विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? आपको आंसर देना है कमेंट सेक्शन में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सारे। चलिए, विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, ये मनाया जाता है आपका 5 अक्टूबर को, ठीक है। अगला प्रश्न है यहाँ पर दिया गया है, कह रहा है किसके द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई थी? दोस्तों, किसके द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई थी? आपको कमेंट सेक्शन में अपना आंसर देना है। दोस्तों, यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाता है option number B, Guru Gobind Singh के द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न यहाँ पर 5 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा बताइएगा भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? महानदी पर, सतलुज नदी पर, कृष्णा नदी पर, ताप्ती नदी पर। फाइव नंबर क्वेश्चन पे राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है, सतलुज नदी पर। अगला प्रश्न यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे कह रहा है सूर्य ग्रहण होता है जब। आपके सामने चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इसमें से आपको कंडीशन बतानी है सूर्य ग्रहण होता है जब क्या होता है। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में जब आ जाता है तो उसे सूर्य ग्रहण कहते हैं। अगला प्रश्न सेवन नंबर है और सेवन नंबर प्रश्न का आपको आंसर देना है। यहाँ पर कह रहा है एन टी सी ई है, एन टी सी ई का आपको पूरा नाम बताना है। तो यहाँ पर सेवन नंबर पे जो लोग ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर है, national council for teacher education, यहाँ पर आपका ये राइट आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पर एट नंबर है और एट नंबर का राइट आंसर आपको देना है, जैनवाद के अनुसार कितने तीर्थकर हैं। दोस्तों जैनवाद के अनुसार कितने तीर्थकर हैं, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और ये यूपी बीएड में रिपीटेड क्वेश्चन है। दोस्तों यहाँ पर जैनवाद के अनुसार कितने तीर्थकर हैं ये पूछा गया है, तो यहाँ पर राइट आंसर 24 हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। जो लोग ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है उनका। नाइन नंबर क्वेश्चन पे दिया गया है चूना पत्थर परिष्कृतीकरण के बाद परिवर्तित होता है। दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाता है भाई? मार्बल। दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, तो लाइक और शेयर करके जरूर हमारा उत्साह बढ़ाएँ, जिससे कि हम आपके लिए और मेहनत कर पाएँ, इसी प्रकार से क्वेश्चन कलेक्ट करके आपके लिए वीडियो और साथ ही साथ लाइव सेशन करा पाएँ। टेन नंबर क्वेश्चन का बताएंगे। टेन नंबर पे यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होता है। दोस्तों यहाँ पर दिया गया है एक बैंक के शेड्यूल्ड बैंक कहलाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई क्षेत्रों में क्वेश्चन पूछा गया है। दोस्तों कई एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा गया है, एक बैंक शेड्यूल्ड बैंक कहलाता है यदि यहाँ पर कंडीशन आपकी कौन सी सही होने वाली है, तो ऑप्शन नंबर डी अगर आप कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है। यह आरबीआई एक्ट 1934 की द्वितीय अनुसूची में शामिल है। दोस्तों ये मैं प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन करा चुका हूँ। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर है, ग्यारह पे कह रहा है भारत का राष्ट्रीय सॉरी भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई एग्जामों में ये भी प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, कॉमेंट सेक्शन में अपना आंसर जरूर दें। यहाँ पर right answer option number A हो जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पर बारह नंबर है। अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं पीडीएफ के लिए, दोस्तों पीडीएफ अगर पाना चाहते हैं और अन्य जानकारी चाहते हैं या आपको नोटिफिकेशन का इशू हो जाता है तो नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती है, तो सारी वीडियो समय से पाने के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप जरूर ज्वाइन कर लें, जिससे कि आपको सारी सुविधाएं समय से मिल पाएँ। ट्वेल्व नंबर पे राइट आंसर आपका क्या होगा, किस क्षेत्र में बुक जो है बुकर पुरस्कार जीता जाता है, तो किस क्षेत्र में जीता जाता है, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाता है कथा साहित्य।
ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है थर्टीन नंबर, कह रहा है चौथा खंबा संप्रत्यय संदर्भित करता है, चौथा खंबा। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा, जल्दी से आंसर दें भाई सभी लोग, मैं आपको बहुत कम समय दे रहा हूँ आंसर देने के लिए, तो आप लोग कोशिश ये किया करें कि जल्दी से जल्दी आंसर देने की कोशिश किया करें। Comment section, comment box open रखें। यहाँ पर आपका राइट आंसर प्रेस हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न यहाँ पर चौदह नंबर है, चौदह में कह रहा बताइएगा, कह रहा भारतीय नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारतीय नेपोलियन किसे कहा जाता है? दोस्तों 50 क्वेश्चन पूरे टोटल कराने, इसलिए थोड़ा स्पीड बना के रखनी पड़ेगी, वरना समय काफ़ी हो जाएगा, वीडियो लंबी हो सकती है। 14 नंबर का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी समुद्रगुप्त। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहें, जिससे कि और भी लोगों तक वीडियो पहुँच पाए और भी लोग जुड़ पाएँ, और जो आपके लिए छोटी सी मेहनत हो रही है इसमें हमें और भी मोटिवेशन मिल पाए और हम आपके लिए इसी प्रकार से मेहनत कर पाएँ। यहाँ पर फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर दिया गया है शोभना गुरटू प्रवर्तक है, शोभना गुरुटू प्रवर्तक है। तो ये दोस्तों यहाँ पर आपका पूछा गया है कि ये ख्याल का है, ठुमरी का है या ख्याल एवं ध्रुपद का है, दोनों का है। यानी यहाँ पर देखो भाई पंद्रह नंबर पे राइट आंसर आपका हो जाता है option number D thumri. Next question आपका सौरमंडल के किन ग्रहों को निष्कृत ग्रहों के रूप में जाना जाता है? निष्कृत ग्रहों के रूप में जाना जाता है। तो सिक्सटीन नंबर का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाता है, बुध एवं शुक्र। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। सेवनटीन नंबर का राइट आंसर बताएँगे, रेटिनॉल का सामान्य नाम क्या है? दोस्तों यहाँ पर देखो रेटिनॉल का सामान्य नाम पूछा गया है, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका क्या होने वाला है? जो लोग ऑप्शन नंबर सी पे जा रहे हैं यानी विटामिन ए कर रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर है। एटीन नंबर प्रश्न में आएँगे, कह रहा पाक जल डमरू मध्य अलग करता है, दो देशों को करता है, वो कौन से दो देश हैं, कौन सी दो कंट्री हैं जिनको ये अलग करता है? आपके सामने ऑप्शंस हैं, आप कोशिश करें फटाफट से अपना आंसर जरूर दें। दोस्तों भारत और श्रीलंका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होता है। 19 नंबर प्रश्न में आएँगे, कह रहा है संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के विशेषाधिकार निहित हैं? यहाँ पर 350 है, 356 है, 280, 324। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर हो जाता है डी 324। अगला प्रश्न है पोंगल त्यौहार है, तो यहाँ पर आपको ये बताना है पोंगल त्यौहार किस राज्य से संबंधित है। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या होने वाला है? तमिलनाडु ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है twenty one number twenty one पे कह रहा है बताइएगा वर्ष 2014 में भारत का कौन सा राज्य उनतीसवां राज्य बना? ये 2014 का क्वेश्चन है और ऐसा नहीं है कि आपसे क्वेश्चन केवल करंट के क्वेश्चन ही पूछे जाएँगे। आप यहाँ पर देख रहे होंगे बहुत ही कम आपको करंट का क्वेश्चन, अभी तो करंट का क्वेश्चन मिला ही नहीं होगा, आगे हो सकता है कि आपको करंट का क्वेश्चन मिल जाए। तो करंट पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, आपको क्वेश्चंस जो करवाए जा रहे हैं उन पे ध्यान देना है, उस तरह के क्वेश्चन आपको अच्छे से पढ़ने हैं। ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम UP B.Ed में पूछे जाते हैं। करंट के क्वेश्चन आते हैं दो से तीन क्वेश्चन, मैक्सिमम हुआ तो पाँच क्वेश्चन, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलें जिससे कि और भी लोगों तक वीडियो पहुँच पाए और लोग जुड़ पाएँ। इक्कीस नंबर पे आपका right answer option number A हो जाता है, जिसमें ये कह रहा था कि कौन सा राज्य उनतीसवां राज्य बना, तो तेलंगाना, ठीक है। अगला प्रश्न ट्वेंटी टू नंबर है, कह रहा बताइएगा जापान की संसद का नाम बताएँ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है। जापान की संसद का नाम, दोस्तों जापान की संसद का नाम डाइट है। अगला प्रश्न यहाँ पर तेईस नंबर है, ओमान की राजधानी कहाँ है? ओमान की राजधानी रियाद है। रिया राम आ, एक सेकेंड, हम्म, रियाद है, या फिर ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है राम ललाह, और सी में दिया गया है अबू धाबी, ऑप्शन डी में दिया गया है मस्कट। तो यहाँ पे तेईस नंबर का राइट आंसर हो जाता है क्वेश्चन नंबर तेईस का ऑप्शन नंबर डी मस्कट, ठीक है, ओमान का। अगला प्रश्न चौबीस नंबर है, चौबीस में बिहू का मुख्य त्यौहार है, तो किस राज्य का ये मुख्य त्यौहार है? दोस्तों ये आपका असम का मुख्य त्यौहार है। दोस्तों कंजूसी ना करें भाई, सेशन को लाइक और शेयर भी करते चलें, और कमेंट सेशन में तो बिल्कुल भी कमेंट करने में कंजूसी ना करें, कमेंट करना बहुत ज़रूरी है। आपका जो प्रैक्टिस चल रहा है यहाँ पे क्वेश्चन के अनुसार आप अपने आंसर जरूर दें, ठीक है, ये मत सोचें कि आपका आंसर रॉन्ग हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन पे आपका राइट आंसर क्या होने वाला है? भारत के संविधान, भारत के संविधान के अनुच्छेद खाली जगह में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन है, तो आपको यहाँ पर राइट आंसर बताना है। तो यहाँ पर हो जाता है इक्यावन ए, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर आएंगे 26 नंबर पे, विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग। दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन है, विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग स्कर्वी, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे 26 नंबर में सही हो जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पर 27 नंबर है, कह रहा है सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त कर, सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने हेतु संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन सी अवधि निर्धारित की गई है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर कौन सा होने वाला है? दोस्तों यहाँ पर जो लोग कर रहे हैं 2016 से 2030, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन 28 नंबर है, कह रहा बताइए कैलाश सत्यार्थी संबंधित हैं, कैलाश सत्यार्थी संबंधित हैं। चार ऑप्शंस दिए गए, इनमें से कौन सा विकल्प आपका सही होगा? दोस्तों कैलाश सत्यार्थी का आपको आंसर बताना है कि इसमें ये जो है किससे संबंधित है। ये बचपन बचाओ आंदोलन से, बचपन बचाओ आंदोलन से ये विकल्प ऑप्शन नंबर बी सही होता है। 29 नंबर का राइट आंसर बताएंगे, किसने सन उन, दो हज़ार छः, सॉरी, दो हज़ार सोलह में, किसने सन 2016 में भारत का अंतिम पृथक रेल बजट पेश किया था? तो 2016 का पूछ लिया गया है, अब ये समझ सकते हैं आप लोग, 2018 में paper हुआ था, 2016 का करंट का पूछ लिया क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर 29 का right answer option number B हो जाता है सुरेश प्रभु, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है सुरेश प्रभु। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है थर्टी नंबर, थर्टी पे कह रहा बताइए भारत का राष्ट्रपति बनने से पूर्व श्री रामनाथ कोविंद खाली जगह के राज्यपाल थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट और शानदार क्वेश्चन है, यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है बिहार, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन तेरह, इकतीस नंबर है, इकतीस में कह रहा फ्रांसीसी क्रांति का सही नारा क्या था? चलिए आंसर देंगे, हम आपके आंसर का वेट कर रहे हैं भाई, आंसर फटाफट से सभी लोग देंगे, कोई भी कंजूसी नहीं करेगा, क्योंकि हम आपके लिए अगर मेहनत कर रहे हैं, पूरा प्रैक्टिस करवा रहे हैं, इतना बोलते हैं, तो आप भी अपना केवल कमेंट सेशन में आपको आंसर देना है। क्वेश्चन सुनने के बाद में अगर नहीं भी पढ़ रहे हैं तो क्वेश्चन सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो काफ़ी कुछ आप रिप्लाई करके दे सकते हैं कमेंट सेशन में। दोस्तों यहाँ पे स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न थर्टी टू नंबर है, थर्टी टू पे कह रहा है निम्न में से किस खिलाड़ी ने रियो पैरालंपिक्स 2016 में ऊंची कूद में स्वर्ण पदक जीता था? यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होने वाला है दोस्तों? यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या होगा, फटाफट से आंसर देंगे, Mariyappan Thangavelu, option number D, Thangavelu. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे तैंतीस नंबर पे। तैंतीस पे कह रहा बताइए न्यायमूर्ति दलवीर भंडारी चर्चा में रहे क्योंकि वह, तो ये भी बढ़िया क्वेश्चन आपका पूछ लिया गया है। और यहाँ पर देखिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के लिए पुनर्निर्वाचित हुए, इसलिए ये चर्चा में रहे। अगला क्वेश्चन आपका है चौंतीस नंबर, चौंतीस पे कह रहा बताइए को भारत में सर्वाधिक पुराना ग्रंथ माना जाता है? तो न्याय, रामायण, गीता या ऋग, ऋग्वेद। तो यहाँ पर आपका चौंतीस नंबर पर राइट आंसर होता है Rigveda, option number D. Clear है? यहाँ पर ऋग्वेद को भारत में सर्वाधिक पुराना ग्रंथ माना जाता है, चौंतीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। पैंतीस नंबर प्रश्न में आएंगे, पैंतीस में कह रहा है किसी प्राणी की ज्ञानेंद्रियां उसे सहायता प्रदान करती हैं, तो श्वसन में, गतिशीलता में, तीव्र वृद्धि में, उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया में। तो यहाँ पे राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी। छत्तीस नंबर प्रश्न में आएंगे, छत्तीस में कह रहा है खाली जगह को भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोग इस क्वेश्चन का सही आंसर देंगे। तो M S Swaminathan, option number C. कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जामों में, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे है thirty seven number, thirty seven में कह रहा बताइएगा Justin, Justin Trudeau, Justin Trudeau जिन्होंने फरवरी 2018 में, ये आपका करंट का क्वेश्चन पूछ लिया गया, 2018 में भारत की यात्रा की प्रधानमंत्री हैं, तो ये आपके कहाँ के प्रधानमंत्री हैं? सैंतीस नंबर पर राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, कनाडा के। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर thirty eight number, thirty eight पे कह रहा है निम्न में से कौन सा नाटक, निम्न में से कौन सा नाटक विलियम शेक्सपियर द्वारा नहीं लिखा गया? विलियम शेक्सपियर द्वारा कौन सा नाटक है निम्न में से जो नहीं लिखा गया? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है arms and the man, option number C. अगला क्वेश्चन यहाँ पर थर्टी नाइन पे आएंगे, राष्ट्रीय प्रतिरक्षा संस्थान स्थित है चेन्नई में, मुंबई में, नई दिल्ली, बेंगलुरु में। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आंसर दें भाई सभी लोग फटाफट से। नई दिल्ली बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है। फोर्टी नंबर क्वेश्चन फोर्टी पे कह रहा है 2020 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये किया जाना था, पूछा गया क्वेश्चन है। और चलिए देखेंगे, यहाँ पे राइट आंसर आपका जापान हो जाता है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आएंगे इकतालीस नंबर क्वेश्चन है और इकतालीस के ये आपको कूट भी दिए गए हैं, इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं क्योंकि पीडीएफ यहाँ पर आपकी कट की गई है। चलिए देखिए 41 नंबर पे यहाँ पर कह रहा है कॉलम एक को कॉलम सेकंड के साथ सुमिलित कीजिए। आपको सुमिलित करना है और नीचे कूट दिए गए हैं, किसका किससे मिलान सही है वो आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन में बताना है। तो 41 का राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होने वाला है, फटाफट से आंसर सभी लोग देंगे। रिंग वार्म, रिंग वार्म क्या है? ये फंजाई है। ये क्या है? फंजाई है। तो तीसरे के साथ में मिलान होगा। मलेरिया, मलेरिया प्रोटोजोआ, ऑप्शन यहाँ पे क्या राइट होना चाहिए? चलिए कोलेरा दिया है तो कोलेरा आपका यहाँ पर मिलान सही होता है बैक्टीरिया से, ठीक है। एनीमिया ये आपका हो जाएगा लौ की कमी से, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका सी वाला राइट हो जाता है। अगला क्वेश्चन 42 नंबर है, 42 पे गहरा बताइएगा निम्न में से कौन राज्य हड़प नीति से संबंधित है? तो लॉर्ड रिपिन है, लॉर्ड मिंटो है, लॉर्ड कर्जन है, लॉर्ड डलहौजी है। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होता है? दस दोस्तों साथ ही साथ बताना चाहेंगे कि रीजनिंग के मैंने मैक्सिमम चैप्टर्स करवा दिए हैं, 17 चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। चैप्टर एक एक वीडियो में आपका कंप्लीट रिवीजन की करवाया गया है, एक दिन में एक चैप्टर और एक एक वीडियो में। तो आपको मैक्सिमम 17 वीडियो 17 चैप्टर्स कंप्लीट करना रिवाइज करने के लिए बहुत सफिशियंट है। आप चाहें तो प्लेलिस्ट बना रखा है, आप देख सकते हैं जाकर के चैनल पे, प्लेलिस्ट पे जाकर के UP B.Ed 2020 के लिए स्पेशल। दोस्तों चलिए लॉकडाउन में एक ये अच्छे काम होते जा रहे हैं जो कि आपकी स्टडी और भी बढ़िया होती जा रही है, मजबूत होती होती जा रही है, जिससे कि आपको बहुत समय मिल रहा है। थोड़ी सी समस्या तो है ही है, थोड़ी क्या बहुत ज़्यादा समस्या है देश के सामने और सभी नागरिकों के सामने भी। चलिए यहाँ पर आज कुछ प्रश्न में आएंगे तो 42 का right answer option number D हो जाता है, लॉर्ड डलहौजी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर 43 नंबर है, 43 पे यहाँ पर राइट आंसर देना है। कह रहा है कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है और अक्सर एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन कंप्यूटर से रिलेटेड पूछे ही जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे right answer option number B हो जाता है, जो कि ये इनपुट डिवाइस प्रिंटर नहीं है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर 44 नंबर है, कह रहा हिंदी पिक्चर फिल्म पद्मावत किस लेखक की रचना पर आधारित है? अबू फजल, अबुल फजल हैं या रस खान की, आ, मलिक मोहम्मद जैसी की या फिर अमीर खुसरो की। चलिए यहाँ पर 44 का राइट आंसर जो लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं, मलिक मोहम्मद जैसी की, बिल्कुल सही आंसर है। 45 नंबर का राइट आंसर बताएंगे, सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होने वाला है, 45 का राइट आंसर। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलें जिससे कि और भी लोगों तक वीडियो पहुँच पाए और भी लोग जुड़ पाएँ। दोस्तों यहाँ पर आपका महमूद गजनवी बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होता है। अगला क्वेश्चन 46 नंबर है, 46 में आपका राइट आंसर क्या होने वाला है? दोस्तों ये 46 में पूछा गया सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किससे माना जाता है? सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किसे माना जा, प्रतिपादक सॉरी किसे माना जाता है? तो 46 का राइट आंसर यहाँ क्या होने वाला है? दोस्तों जो लोग कपिल को कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन 47 नंबर है, कह रहा है प्रसिद्ध पुस्तक प्रसिद्ध पुस्तक यहाँ पर poverty and and British rule in India के लेखक कौन है? तो यहाँ पर आपका दादा भाई नौरोजी ऑप्शन में दिया है, इनमें से कोई नहीं, महात्मा गांधी, गोपाल कृष्ण गोखले। तो यहाँ पर राइट आंसर 47 का ऑप्शन नंबर ए हो जाता है, दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन चलेंगे, अगले क्वेश्चन में 48 में क्या कह रहा है भाई? 48 में कह रहा है निम्न में से कौन सा प्रसिद्ध हिंदी पत्रिका सरस्वती के संपादक रहे हैं? तो यहाँ पर 48 का right answer option number B हो जाता है, महावीर प्रसाद द्विवेदी। चलिए अगले प्रश्न में आएंगे, मदर पुस्तक किसने लिखी? मदर पुस्तक किसने लिखी? मदर पुस्तक किसने लिखी भैया? चलिए बताएंगे फटाफट से, कमेंट सेक्शन में अपना आंसर जरूर दें। ठीक है भाई, यहाँ पर right answer option number D हो जाता है, मैक्सिम, मैक्सिकम, मैक्स, मैक्सिम है, मैक्सिम गोर्की। ठीक है, मैक्सिम गोर्की ने। तो गोर्की से आप लोग याद रख सकते हैं कि मदर पुस्तक किसने लिखी, तो गोर्की ने। ठीक है, तो मैक्सिम गोर्की। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, आखिरी 50 नंबर है, वस्तु एवं सेवा पर जीएसटी भारत में लागू किया गया। तो यहाँ पर आपको तिथि बतानी है कब जीएसटी भारत में लागू किया गया। 50 नंबर क्वेश्चन अति इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 1 जुलाई 2017 से, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, शानदार आपको, आप लोगों का प्रदर्शन रहा, आप लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से सभी लोगों ने कमेंट किए दोस्तों, और जिसका जो कमेंट में जो भी प्रश्न है पूछ सकता है, आपको रिप्लाई कमेंट सेक्शन में दिया जाएगा। दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर करके जरूर जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।